बाई और बेहनों याद करिये पहले कितने गोटाले होते थे और हम हिंदुस्तान वासी कितना शर्मशार होते थे आपके इस सेवक ने पांच साल सरकार चलाई है और कोई प्रष्टाचार का एक दाग नहीं लगा पाया है हाँ दीडि में सपने देखने वालों को जूट बोलने वालों को मैं रोक नहीं सकता साथियों इस प्रधान सेवक को आपका विश्वात मिला है आपके आसिरवात मिले हैं तभी काले धन और प्रष्टाचार पर सीधा वार मैंने किया है आपका साथ मिला तभी हजारों करोन रुपिय का कर्ज लेने वालों से देश के पसपैसे वसूल कर पाया हूं आपका समर्थन मिला तभी सारे तीन लाग से ज़्यादा फरजी कंपनियों को एक जाटके में बंद कर दी आपने मुझे हर फैसले का होंसला दिया तभी जो महेंगाई आस्मान को छू रही थी बिच्वे लिए मलाई खाते थे किसान मरता था उपभोगता मरता था और इनके चले चपाटे माल खाते थे उस महेंगाई को भी काबू करने का काम ये मोधी सरकार कर पाई है साथियो मुझ पर इस विश्वास के बीच दूसरी तरफ कॉंग्रेस एनसीपी और दूसरे महामिलावटी दलो पर अविश्वास भी लगातार बढ़ रहा है इसकी बड़ी वज़ा ये है कि ये सिर्फ एकी व्यक्ति के साथ लड़ रहे है अब ये हमारे सारे विरोधियों के बाशन सुनिए वो देश को कहां ले जाने है कुछ बताते नहीं अब तक उन्होंने 50-55 साल देश चलाया क्या किया बताते नहीं आने वाले 5 साल में क्या करेंगे बताते नहीं सिर्फ एक ही बात बोलते हैं बंगाल में जाओ वही सुनाई देगा उत्तर प्रदेश में जाओ वही सुनाई देगा करनाटक में जाओ वही सुनाई देगा महाराश्य में जाओ वही सुनाई देगा बारामती में जाओ वही सुनाई देगा मादा में जाओ वही सुनाई देगा क्या सुनाई देता है मोदी हटाओ मोदी हटाओ मोदी हटाओ मोदी हटाओ इन्होंने मोदी को हटाने का ही मुद्दा बना दिया है देश को दुनिया में गवर्व कैसे दिलाएंगे भारत की जैजेकार कैसे होगी इसकी इनके पास कोई सोच नहीं है हाल में आपने देखा है कि कैसे मुझे गाली देते देते कॉंग्रेस के नामदार अब एक पूरे समाज को गाली देने में जुड़ गए है नामदार ने पहले चौकिदारों को चोर कहा और जब चौकिदार सारे मैदान में आए और हर हिंदुस्तानी चौकिदार कहने लगा तो उनके मूँ पे ताला लग गया और अब मूट चीपाते फिर रहे हैं अब जब चौकिदार चोर है माई मिला चला नहीं तब हर व्यक्ति यह बात बोल रहे हैं जिस कह रहे हैं कि जिसका भी नाम मोदी है वो सारे चोर क्यों है भाईयो बेहनों पिछडा होने की वज़े से हम पिछडों को अनेक बार ऐसी परेशानिया जिलनी पड़ी है अनेक बार कॉंग्रेस और उसके साथियों ने मेरी हैसियत बताने वाली मेरी जाती बताने वाली गालिया देने में कोई कमी नहीं रखी है लेकिन इस बार वो इससे भी आगे बर गए है और पूरे पिछडे समाज को ही चोर कहने लग गए है अरे मुझे गाली दो मैं कई वर्षों से बरदास करता है हूँ कर लूँगा लेकिन चाहे चोकिदार हो समाज का पिछडा वर्ग हो दली तो पिडी तो सोची तो आदिवासी हो अगर किसी को भी आपने अपमानित करने के लिए चोर कहने की हिम्मत की तो मोदी बरदास्त नहीं करेगा ये देश बरबास्त नहीं करेगा कॉंग्रेस और उसके साथियों को भाईयों बहनों आप मुझे बताईए ऐसी भासा बोलने वालों को आप सजा देंगे के नहीं देंगे सजा देंगे के नहीं देंगे सजा देंगे के नहीं देंगे